फ्रेंड्स नमस्कार, मैं हूं आपका फ्रेंड Kamal Nandlal और मैं आप सभी दर्शकों का welcome करता हूं आप ही के अपने चैनल Kamal Nandlal पर, यूट्यूब, फेसबुक और राजी टीवी नेटवर्क पर। फ्रेंड्स, हम आपके लिए लेकर आए हैं Weekly horoscope, साप्ताहिक राशिफल। और ये जो साप्ताहिक राशिफल रहेगा ये रहेगा सोमवार 28 नवंबर 2022 से रविवार 4 दिसंबर 2022 तक का। इस साप्ताहिक राशिफल में बात करेंगे मेष से लेकर मीन राशि के साप्ताहिक राशिफल के साथ ही साथ आपको बताएंगे राशि अनुसार कुछ सिंपल से उपाय, और राशिफल के दौरान आपको बताएंगे तीन विशेष पर्वों से संबंधित महा उपाय। इसके साथ साथ साप्ताहिक राशिफल में बात करेंगे ग्रह और गोचर की, पूरे सप्ताह भर में क्या राशि परिवर्तन हो रहे हैं, क्या नक्षत्र परिवर्तन हो रहे हैं, क्या ग्रहों में बदलाव आ रहा है, इसकी जानकारी देंगे। बताएंगे आपको तीन विशेष पर्वों के उपाय तो बताएंगे, साथ साथ आपको बताएंगे विशेष पर्वों के बारे में, पूरे सप्ताह में जितने भी पर्व हैं उनकी पूरी जानकारी देंगे और बताएंगे साथ साथ आपको शुभ योगों के बारे में कि सप्ताह में कौन से शुभ योग आ रहे हैं, कौन से विवाह योग आ रहे हैं, सर्वार्थ सिद्धि अमृत सिद्धि योगों के बारे में। तो चलिए साप्ताहिक राशिफल की शुरुआत करते हैं और बताएंगे आपको साप्ताहिक राशिफल में पूरे सप्ताह भर का सोमवार 28 नवंबर 2022 से लेकर रविवार 4 दिसंबर 2022 तक का पूरा साप्ताहिक राशिफल। तो चलिए इसकी शुरुआत करते हैं ग्रह और गोचर के साथ में। इस सप्ताह सूर्य का सफर वृश्चिक राशि में अनुराधा नक्षत्र के तीसरे चरण से ज्येष्ठा नक्षत्र के पहले चरण तक रहेगा। चंद्रमा का सफर मकर राशि में उत्तराषाढ़ा नक्षत्र से मेष राशि में अश्विनी नक्षत्र तक रहेगा। मंगल का सफर वक्रीय चाल से यानी कि उल्टा घूमता हुआ मृगशिरा मृगशिरा नक्षत्र के पहले चरण से रोहिणी नक्षत्र के चौथे चरण तक आ जाएगा, यानी कि बैकवर्ड पोजीशन में आ जाएंगे मंगल। बुध का सफर वृश्चिक राशि में ज्येष्ठा नक्षत्र के दूसरे चरण से धनु राशि में मूल नक्षत्र के पहले चरण तक रहेगा, यानी कि बुध ग्रह अपनी राशि परिवर्तन करेंगे। बुध ग्रह शनिवार 3 दिसंबर 2022 को सुबह छह बजकर छप्पन मिनट पर अपनी राशि परिवर्तन करके वृश्चिक से धनु में आ जाएंगे। गुरु का सफर मीन राशि में उत्तर भाद्रपद नक्षत्र के पहले चरण से आगे बढ़ेगा। शुक्र का सफर वृश्चिक राशि में ज्येष्ठा नक्षत्र के दूसरे चरण से ज्येष्ठा नक्षत्र के चौथे चरण तक रहेगा। शनि का सफर मकर राशि में धनिष्ठा नक्षत्र के पहले चरण से आगे बढ़ेगा। तो चलिए अब जानते हैं विशेष पर्वों के बारे में। इस सप्ताह की शुरुआत सोमवार 28 नवंबर 2022 से विवाह पंचमी के महापर्व से रहेगी। मंगलवार 29 नवंबर 2022 को सुब्रमण्यम षष्ठी और चंपा षष्ठी का विशेष पर्व मनाया जाएगा। बुधवार 30 नवंबर 2022 को मार्गशीर्ष दुर्गाष्टमी मनाई जाएगी। शनिवार 3 दिसंबर को गीता जयंती और मोक्षदा एकादशी मनाई जाएगी और रविवार 4 नवंबर को मत्स्य द्वादशी का विशेष पर्व मनाया जाएगा। अब बात करते हैं शुभ योगों के बारे में।
देखिए, इस सप्ताह में रवि योग जो रहेगा वो रहेगा सोमवार 28 नवंबर, मंगलवार 29 नवंबर, गुरुवार 1 दिसंबर और शुक्रवार 2 दिसंबर, शनिवार 3 दिसंबर को। सर्वार्थ सिद्धि योग रहेगा सोमवार 28 नवंबर, शनिवार 3 दिसंबर को और रविवार 4 दिसंबर को। अमृत सिद्धि योग रहेगा शनिवार 3 दिसंबर को। द्विपुष्कर योग रहेगा मंगलवार 29 नवंबर को। सप्ताह में कोई त्रिपुष्कर योग, गुरु पुष्य योग और रवि पुष्य योग नहीं है। इस सप्ताह में दो विवाह मुहूर्त हैं, सोमवार 28 नवंबर को और शुक्रवार 2 दिसंबर को। तो चलिए अब साप्ताहिक राशिफल की शुरुआत करते हैं। बात करेंगे मेष से लेकर मीन राशि के साप्ताहिक राशिफल के साथ ही साथ आपको बताएंगे राशि अनुसार कुछ सरल उपाय और बताएंगे आपको तीन विशेष पर्वों से संबंधित उपाय। शुरुआत करते हैं पहली राशि मेष के साथ में। ये सप्ताह मिश्रित रहेगा, कारोबार में बड़ा लाभ होगा, योजनाएं सफल रहेंगी, संपत्ति का क्रय विक्रय सफल रहेगा, संतान को पूरा समय देंगे। उपाय ये करें कि किसी धर्मस्थल में शक्कर दान करें। बात करेंगे दूसरी राशि वृष यानी टॉरस की। ये सप्ताह लाभकारी रहेगा, रोजगार में लाभ होगा, निजी जीवन में बदलाव आएंगे, प्रेम जीवन सुधरेगा, सेहत नरम रहेगी, खर्चों में वृद्धि होगी। उपाय ये करें कि किसी गरीब कन्या को हरे रंग का कपड़ा दान करें। तीसरी राशि मिथुन की बात करेंगे, ये जेमिनाई की। ये सप्ताह शानदार रहेगा, सामाजिक रुतबा बढ़ेगा, आत्मबल में वृद्धि होगी, दाम्पत्य मधुर रहेगा, व्यापार में लाभ होगा, फिजूल तनाव से बचें। उपाय ये करें कि किसी धर्मस्थल में तांबे का बर्तन दान करें। चौथी राशि कर्क यानी कैंसर की बात करेंगे। ये सप्ताह सामान्य रहेगा, कार्यक्षेत्र की स्थिति सुधरेगी, समय प्रबंधन करेंगे, लाभ के मौके मिलेंगे, बड़ी खुशखबरी मिलेगी, छात्र सफल रहेंगे। उपाय ये करें कि किसी गरीब व्यक्ति को जूते चप्पल दान करें। तो समय अब आज के इस सप्ताह के पहले पर्व के विशेष उपाय का। ये पर्व है विवाह पंचमी। तो क्या करें, श्री सीताराम पर साबुत हल्दी चढ़ाएं और जो चढ़ी हुई हल्दी है वो पीले कपड़े में बांधकर बेडरूम में रखें। आश्वस्त करता हूं आपको, दाम्पत्य से संबंधित हर बाधा दूर होगी। बात करेंगे पांचवी राशि सिंह यानी कि लियो की। यह सप्ताह खर्चीला रहेगा, जीवन शैली पर खर्चा होगा, दफ्तर में वर्क प्रेशर से तनाव रहेगा, शुभ कार्यों पर खर्चा होगा, छात्रों को परिणाम मिलेंगे। उपाय ये करेंगे किसी धर्मस्थल में पीतल का बर्तन दान करें। छठी राशि कन्या यानी कि वर्गों की बात करेंगे। ये सप्ताह अनुकूल रहेगा, कार्यक्षेत्र की स्थिति सुधरेगी, इंटरव्यू में सफल रहेंगे, सुख सुविधाएं बढ़ेंगी, लघु यात्रा के योग हैं, खर्चों में वृद्धि होगी। उपाय ये करें कि किसी सुहागन ब्राह्मणी को आटा दान करें। सातवीं राशि तुला यानी कि लिब्रा की बात करेंगे। ये सप्ताह भ्रामक रहेगा, मन में बेचैनी रहेगी, हड्डी के रोग सताएंगे, प्रयास सफल रहेंगे, दफ्तर का जो प्रदर्शन है वो सुधरेगा, साज सज्जा पर खर्चा होगा। उपाय ये करें कि किसी ब्राह्मण को शहद दान करें। आठवीं राशि वृश्चिक यानी कि स्कॉर्पियो की बात करेंगे। ये सप्ताह अच्छा रहेगा, कार्यक्षेत्र की स्थिति सुधरेगी, खास लोगों से संपर्क से लाभ होगा, पुराने रोगों से मुक्ति मिलेगी, कारोबारी लाभ बढ़ेगा। उपाय ये करें कि पीले फूल जो हैं वो जल प्रवाह करें। तो दोस्तों अब समय है पर्व विशेष उपाय का, और ये पर्व है चंपा षष्ठी। क्या करें आप, शिवलिंग पर बैंगन और बाजरा चढ़ाएं और चढ़ा हुआ जो बाजरा और बैंगन है ये गरीबों में बांटें, इससे शत्रुओं से आपको सुरक्षा मिलेगी।
बात करेंगे नवी राशि धनु यानी कि सेजिटेरियस की। यह सप्ताह तनावपूर्ण रहेगा, मन में बेचैनी रहेगी, भाषा पर काबू रखें, कारोबारी यात्रा के योग हैं, दाम्पत्य सुखी रहेगा, पढ़ाई में चुनौतियां आएंगी। उपाय यह करें कि किसी धर्मस्थल में काले तिल दान करें। दसवीं राशि मकर यानी कि कैप्रिकॉर्न की बात करेंगे। ये सप्ताह मिश्रित रहेगा, दफ्तर में पदोन्नति के योग हैं, धन क्षेत्र में गिरावट से चिंता रहेगी, लघु यात्रा के योग हैं, कारोबारी प्रदर्शन सुधरेगा। उपाय ये करें कि पक्षियों के लिए चावल रखें। ग्यारहवीं राशि कुंभ यानी कि एक्वेरियस की बात करेंगे। सप्ताह सकारात्मक रहेगा, कारोबारी विकास होगा, नौकरी में वेतन वृद्धि के योग हैं, दाम्पत्य में उतार चढ़ाव रहेगा, सिर दर्द से परेशान रहेंगे। उपाय ये करें कि पक्षियों के लिए मूंग रखें। बारहवीं राशि मीन यानी पाइसेस की बात करेंगे। ये सप्ताह सफल रहेगा, वित्तीय स्थिति सुधरेगी, संपत्ति में वृद्धि के योग हैं, रिश्तेदारों से संबंध सुधरेंगे, सभी कामकाज में सफलता मिलेगी। उपाय ये करें कि किसी गरीब बच्चे को मिठाई दान करें। तो दोस्तों अब समय है पर्व विशेष उपाय का, और ये पर्व है गीता जयंती। क्या करें आप? उत्तरमुखी होकर गीता के ग्यारहवें अध्याय का पाठ करें, इससे आपके जीवन से अज्ञान का नाश होगा। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। कल आपसे स्पेशल एपिसोड में फिर मुलाकात होगी। इजाज़त दीजिए, नमस्कार, नमः शिवाय।